हे माई डियर डिवाइन फेमानाईन हम लोग चेक कर रहे हैं आपकी एनरजीज अपडेट्स ओ माई गुड़नेस आप लोग अपनी लाइफ में बाउंडरीज बना कर बैठे हैं जो थेंक्स आपके लिए राइट नहीं है जो आपके लिए फेवरेबल नहीं है उन्हें अब आप किसी भी कोस्ट पर एक्सेप्ट नहीं करने वाले ऐसा लग रहा है आप लोग अपनी क्रियेटिविटी और फाइनांसेस पर फोकस कर रहे हो ऐसा नहीं है कि आप अपने रिलेशनशिप से टोटली मूव ओन कर चुके हो आप आज भी उनके लिए सीरियेस हो उनके बारे में सोचते हो लेकिन स्चिल वेड अपनी डे-टो डे लाइफ पर फोकस करने की कोशिश कर रहे हो अपने फाइनांसेस और अपनी हैल्थ को इंप्रूफ करने की कोशिश कर रहे हो और wait and watch की energies में हो कि let's see अब आपके person आपके लिए क्या करते हैं